बिल्कुल श्रोताओं, हम भी यही कहेंगे कि इस जीवन को मुस्कुराते हुए आप बिताइए। कार्यक्रम उत्तम स्वास्थ्य लेकर मैं सुमन शेखावत हाजिर हूँ। साथियों, 10 सितंबर को हमने वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे मनाया। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य आत्महत्या की बढ़ती प्रवृत्ति पर रोक लगाना है, साथ ही इस समस्या के प्रति लोगों को जागरूक बनाना है। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा साल 2003 से इस दिवस को मनाने की शुरुआत की गई। आत्महत्या के आंकड़ों पर अगर नज़र डालें तो पूरे विश्व में लगभग 8 लाख लोग हर वर्ष आत्महत्या करते हैं। एनसीआरबी यानी राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के अनुसार सन 2021 में हमारे देश भारत में लगभग एक लाख चौंसठ हज़ार व्यक्तियों ने आत्महत्या की और चिंताजनक बात यह है कि यह आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। इसी बात के मद्देनज़र आज के उत्तम स्वास्थ्य कार्यक्रम के इस अंक का हमने विषय रखा है मानसिक विकारों से बचाव और उनका उपचार। और इस विषय पर चर्चा करने के लिए स्टूडियो में पधारे हैं Dr. Suresh Parihar. आप मनोरोग विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर साहब, स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत-बहुत आपका धन्यवाद। और मैं सभी का इस विषय पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ आप सभी का।
जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम आत्महत्या जैसे गंभीर विषय पर बात करेंगे।
जी।
कई बार हम देखते हैं कि कोई व्यक्ति सामान्य खुशहाल पारिवारिक जीवन जी रहा होता है, आर्थिक रूप से भी कमज़ोर नज़र नहीं आता, और फिर एक दिन हम सुनते हैं कि फलां व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली, तो अचानक ऐसा कदम क्यों उठा लिया जाता है?
देखिए, इसका जो एकमात्र एक प्रकार से अपने सोच सकते हैं, बड़ा जो कारण रहता है वो रहता है दर्द। हर इंसान को लगता है कि जो दर्द है, जो दिखता है वही दर्द है।
जी।
बहुत सी बार ऐसे बहुत सारे दर्द होते हैं जो दिखते नहीं हैं, जिसको हम मानसिक दर्द कह सकते हैं।
जी।
और मानसिक जो दर्द है वो उसी को फील हो सकता है, उसी को पता हो सकता है जिसको वो मानसिक दर्द या तो पहले कभी हुआ है या अभी उसको है।
जी।
जिस इंसान को मानसिक दर्द होगा वो उस उस उससे मुक्ति के बहुत सारे उसके पास में रास्ते हो सकते हैं, लेकिन वो ये सोच लेता है कि इससे मुक्ति का एकमात्र ही रास्ता है कि मैं अपनी ज़िंदगी को खुश कर दूं, कि मैं जो है अपनी ज़िंदगी के अंदर ऐसे ही खुश हो सकता हूँ कि मैं इस मैं इसको ख़त्म कर दूँ।
जी। जी।
तो ये जो दर्द है अल्टीमेटली यही एकमात्र सबसे बड़ा जो है इसके पीछे का वो रीज़न रहता है।
जी, यानी उस व्यक्ति का ये नज़रिया होता है कि आत्महत्या के अलावा कोई दूसरा अब रास्ता नहीं है इस दर्द से मुक्ति के लिए।
जी जी जी
जी, तो डॉक्टर साहब, आत्महत्या से पहले क्या कोई विशेष लक्षण या संकेत नज़र आते हैं किसी व्यक्ति में?
बिल्कुल। हम अगर आत्महत्या पर बात करें तो इसके बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जो कारण उसको उस मानसिक दर्द तक पहुंचाते हैं।
जी।
लेकिन उन सब कारणों के अंदर अगर हम एक बहुत बड़ा कारण जाने तो वो कारण रहता है डिप्रेशन का।
जी।
और डिप्रेशन जब आता है तो साथ में बहुत सारी चीज़ें आती है। साथ के अंदर वो इंसान सोचता है कि मैं ये वाला जो चीज़ है, जैसे कि मतलब कोई शराब है या फिर कोई और प्रकार का जो एक रहता है नशा रहता है, तो वो भी मैं उसके साथ में कर लूँ और मैं इससे बाहर निकल जाऊँ।
जी। जी।
और बहुत सारे जो लोग हैं उनका जो माइंडसेट है वो माइंडसेट इस प्रकार से रहता है कि छोटी सी भी कोई दिक्कत आई, समस्या आई, उनको लगता है कि ऐसी ज़िंदगी से तो मर जाना अच्छा है। तो वो जो माइंडसेट है वो भी इसके अंदर एक प्रकार से फ्यूल को जैसे कि आग देने का काम करता है। तो अल्टीमेटली अगर हम उन सब चीज़ों की बात करें तो ऐसे बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, वार्निंग साइंस होते हैं।
जी।
और जनता के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी है, व्याप्त है, जिसको हमें दूर करना चाहिए। जैसे सबसे पहली बात तो ये बिल्कुल भी उचित नहीं है कि किसी इंसान से अगर हम ये बात करें कि।